आज हमें पढ़ना है direct and indirect narration. ठीक है, direct मीन्स होता है प्रत्यक्ष और indirect मीन्स होता है अप्रत्यक्ष। इसको हम परोक्ष भी बोल सकते हैं। Indirect मीन्स परोक्ष और narration मीन्स होता है कथन यानी कि बातें। narration का मतलब होता है बातें। शुद्ध अगर बोला जाए बेटा तो आज हमें बातें करना सीखना है। अब आप कहेंगे कि सर बातें तो हम बचपन से ही सीख गए हैं, बहुत बढ़िया बातें सीख गए, लेकिन बातें करना कैसे है उसको ध्यान से देखिए। ठीक है, बातें जो हैं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दो प्रकार की होती हैं। प्रत्यक्ष यानी कि direct, आपने सुना भी होगा कि हम direct डीएम साहब से मिलेंगे, direct हम प्रधानाचार्य से मिलेंगे, मतलब बीच में हमें किसी को नहीं चाहिए, हम direct ही मिलेंगे। ठीक है, direct तुम्हारे पापा से शिकायत करेंगे, तो direct का मतलब होता है सीधे सीधे, और indirect का मतलब होता है अप्रत्यक्ष, किसी के माध्यम से, जैसे उनके पापा से कह देना कि आपने शैतानी करी, प्रधानाचार्य से मुझे मिलवा दो, तो जो मिलवाए, माध्यम बनाए, वो है indirect. और स्पीच का मतलब होता है कथन या बातें। अब direct देखिए, इसमें वक्ता, वक्ता होता है बोलने वाला, जो बोले, इसमें वक्ता अपनी बात को सीधे सीधे रखता है, मतलब direct अपनी बात को रखता है, जो उसे कहना है तो बोलने वाला जो होगा वो अपनी बात को सीधे सीधे रखेगा। ठीक है, इसके दो भाग होते हैं। ठीक है, इसके किसके direct के, direct के दो भाग होते हैं, कौन कौन, रिपोर्टिंग verb और reported speech. Reporting verb, reported speech. ठीक है, अब वर्ब क्या है, वर्ब बताती है क्रिया, और स्पीच जो है वो है आपकी बात। ठीक है, तो रिपोर्टिंग verb क्या होता है इसको भी समझ लो थोड़ी, क्योंकि इसके दो भाग होते हैं, रिपोर्टिंग verb और Reported speech. देखो बेटा ये आपका बिल्कुल न्यू है narration का। narration तो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगे, बट narration समझने से पहले हमें ज़रूरी है कि हम इनको समझ लें कि रिपोर्टिंग verb होती क्या है, Reported speech होती क्या है, इनको समझना बहुत ज़रूरी होता है। तो रिपोर्टिंग verb क्या है, क्या होता है इसमें, इसमें कहने वाला और सुनने वाला होता है। रिपोर्टिंग verb में क्या होता है, कहने वाला और सुनने वाला होता है, इसीलिए इसे इन्वर्टेड कॉमा के बाहर रखा जाता है। यानी कि आपका यहाँ लिखा तुलसीदास सेड, या जी लिखा he said to me. ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा के बाहर लिखा he said to me, तो जी आपका क्या हो जाएगा, यानी कि रिपोर्टिंग verb. इसको हम लिख सकते हैं ऐसे R V reporting verb, short में लिख दिया आर वी रिपोर्टिंग वर्ब, क्योंकि जी इन्वर्ट कॉमा के कहाँ है, इन्वर्ट कॉमा लगाना पड़ता है। देखो बेटा याद रखिए छियासठ यानी कि सिक्सटी सिक्स और नाइन्टी नाइन इस तरीका से लगाना पड़ता है कॉमा, ऐसे नहीं है कौआ चिड़ैया से उड़ा दो तुम लोग, समझ में आया? ऐसे कॉमा इन्वर्ट कॉमा नहीं लगाए जाते हैं, कॉमा इन्वर्ट कॉमा लगाए, क्योंकि पंचुएशन जब आप लोग करोगे दो नंबर में पंचुएशन भी आता है, तब आपको चिन्ह लगाने के लिए कहा जाएगा और चिन्ह narration से ही आता है, इसलिए सिक्सटी सिक्स और नाइन्टी नाइन की तरह आपको कॉमा इन्वर्ट कॉमा लगाना है, ठीक है। एक चीज़ और सुन लीजिएगा, कॉमा जो कौन सा कॉमा होता है, कॉमा का मतलब होता है, ठीक है ना, विराम। कॉमा का मतलब क्या होता है? और एक कॉमा वो होता है, वो कहता है एक्सीडेंट हो गया भैया कॉमा में है, तो क्या वो इस कॉमा में है? ठीक है, इस कॉमा में नहीं है, ठीक है, वो विराम है यानी रुकना है, ठीक है। तो इसमें कहने वाला और सुनने वाला होता है, इसीलिए इसे इन्वर्ट कॉमा के बाहर रखते हैं। लेकिन याद रखिए भाई, जैसे बातें हैं तो बातें में दो लोग लगते हैं, एक कहने वाला और एक सुनने वाला। तुम्हारी बातें कोई सुनेगा नहीं तो बातें करने में मन लगेगा क्या? ऐसी किसको सुनाओगे? लेकिन कभी-कभी, हमेशा नहीं, कभी-कभी इसमें कहने वाला होता है, सुनने वाला नहीं। कहने वाला होता है, सुनने वाला नहीं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप लोगों की लड़ाई हो गई किसी से, समझ गए, अब सुनने वाला वहाँ कोई नहीं, तुम चिल्ला रहे हो भयंकर तरीका से, हैं कि हमारे खेत में गैया किसने छोड़ दी, वहाँ सुनने वाला कोई है ही नहीं है, चिल्ला रहे। जैसे कभी कभी गीत गा रहे हो तुम लोग, तो कहने वाला तो है, सुनने वाला कोई है नहीं। अकेले घर में हो, गीत गा रहे हो, हैं, तो कोई है ही नहीं है, कि है कोई नहीं है। तो उसमें कभी कभी केवल कहने वाला होता है। समझ में आ रहा कि इसमें कहने वाला सुनने, भाई बातें होती हैं तो बातें में दो ही पक्ष तो होते हैं, कहने वाला और सुनने वाला। कभी कभी केवल कहने वाला होता है, सुनने वाला नहीं होता। ये तुम लोगों को पता है, है ना पता? क्योंकि बातें हैं बचपन से, जब से होश संभाला है, जब से यही तो कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? बातें। अब बातें ही पता नहीं होगी। रही बात अंग्रेजी की, तो अंग्रेजी तो आ ही जाएगी। अब Reported speech क्या है, स्पीच सुन लीजिएगा। आपने पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी को सुना होगा, भैया चीफ गेस्ट ने बढ़िया स्पीच दिया, सर जी हमें अंग्रेजी में स्पीच देना है। तो स्पीच का मतलब क्या होता है? भाषण या बातें, भाषण या बातें। अब बातें क्या हैं, देखो इन्वर्ट कॉमा के अंदर क्या होता है, इसमें कहने वाले के शब्द होते हैं, जो कहा।
वो शब्द होते हैं, इसीलिए इसे इन्वर्ट कोमा के अंदर रखते हैं। बातें होती हैं उनको अंदर रखते हैं। अब आप कहेंगे सर जी आपने तो लिखा है यू आर अ लायर, इतनी सी बात भाई। देखो बात मैंने ज़्यादा नहीं लिखी है, इसलिए नहीं लिखी है कि बोर्ड में जगह नहीं है। बोर्ड में यहाँ लिख दिया मैंने, तुलसीदास सेड, तुलसीदास ने कहा, Lord Ram was born in Ayodhya, भगवान राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। आगे भी लिख सकते हैं, समझे। इसके अभी इन्वर्ट कोमा बंद नहीं कर पूरी रामायण लिख सकते हैं, तो अब भी वो Reported speech में जाएगी। कहाँ जाएगी वो? क्योंकि बातें हैं, तुलसीदास ने जो जो बताया है वो सब चला जाएगा Reported speech में। जो भी बातें हैं, देखिए जैसे आप हैं या मैं हैं, मैं हूँ, जो मैंने अभी से पढ़ाया है तो आप कहें टीचर सेड, अध्यापक ने कहा, इन कॉमा इन्वर्ट कॉमा, जो अभी तक बताया है ये सबका बता रहा हूँ मैं, Reported speech, Reported speech बता रहा हूँ। समझ में आया? कोई दिक्कत किसी को है? रिपोर्टिंग वर्ब समझ में? देखो रिपोर्टिंग वर्ब जी है, Reported speech comma invert comma के अंदर होती जी आर एस, इस, इसको किससे व्यक्त कर देंगे? आर एस। ये भी आपका क्या, इसमें देखो राजू सेड, राजू ने कहा, राजू ने कहा, यहाँ ही सेड टू मी, उसने मुझसे कहा, तो इसमें कहने वाला कौन? वह है, सुनने वाला मैं। यहाँ राजू सेड, राजू ने कहा, सुना किसने? कोई है ही नहीं है। यहाँ क्या है? तुलसीदास सेड, तुलसीदास ने कहा, सुनने वाला कौन? यहाँ कोई है ही नहीं है। अब जो अंदर है वो क्या है? Reported speech, इसको बोलते हैं आर वी यानी Reported speech, इसको बोलते हैं आर एस यानी कि Reported speech, रिपोर्टिंग वर्ब। एक बुंदेलखंडी तरीका भी सुन लो बेटा, एक तरीका से और, आर वी यानी कि राम और विभीषण, आर से राम और वी से विभीषण, मतलब राम और विभीषण अभी बाहर हैं लंका के, काहे के, और राम और सीता अभी कहाँ हैं? इन्वर्ट कोमा के अंदर है, यानी लंका के। यहाँ राम सेतु बनना है, और जब यहाँ पर पुल बन जाएगा अपने आप जी का नाम करके indirect बन जाएगा, अपने आप indirect बन जाएगा। समझ में आया? तो राम और विभीषण बाहर हैं, रावण और सीता अभी लंका के अंदर हैं, अभी युद्ध हुआ नहीं है, युद्ध होना है, मतलब बेटा अभी पढ़ाई आगे अभी और करना है। समझ में आया? कोई दिक्कत किसी को है? तो इतना आपको समझ में आया रिपोर्टिंग वर्ब किसे कहते हैं, Reported speech किसे कहते हैं। ठीक है, अब आगे देखिए।